कौन था अहिरावन जानिए उनके ही पुत्र मकरदवज से हुई उनको मकरदवज के साथ लड़ाई लड़ना पड़ी क्यूंकि मकरदवज अहिरावन का द्वाट पाल था मकरदवज ने कहा अहिरावन का अंत करना है तो इन पांच दीपकों को एक साथ एक ही समय में बुझाना होगा यह रहस्य ग्यात होते ही हनुमान जी ने पंच मुखी हनुमान का रूप धरन किया उत्तर दिशा में वराह मुख, दक्शिन दिशा में नरसीह मुख, पस्चिम में गरुम मुख, आकाश की और हय अग्रीव मुख, एवनपूर्व दिशा में हनुमान मुख इन पांच मुखों को धारण कर उन्होंने एक साथ सारे दीपकों को बुझा कर अहिरावन का अंत किया और श्री राम लक्षमन को मुक्त किया और मकरद्वज को पातालोक गराजा नियुक्त करते हुए उसे दर्म के मानग पर चलने की प्रेड ना दी कहां था पातालोक इस भूभाग को प्राची इंकाल में प्रमुक रूप से तीन भागों में बांटा गया था इंद्रलोक, प्रिथवी लोक और पातालोक इंद्रलोक हिमाले और उसके आसपास का क्षेतर तथा आसमान तक प्रिथवी लोक अर्थात जहां भी जल, जंगल और समतल भूमे रहने लायक है और पातालोक अर्थात रेंगिस्तान और समुद के किनारे के अलावा समुद के अंदर के लोक आज जिसे हम खाडी कहते हैं कभी वहां पाताल हुआ करता था इसी तरह के समुद से गीरे इलाके को पाताल कहा जाता था पाताल के कई प्रकार के विभाजन थे धर्ती पर ही साथ पातालों का वर्णन पुराणों में मिलता है ये साथ पाताल है अत्तल, वित्तल, सुत्तल, तलातल, महातल, रसातल और पाताल इनमें से प्रतेक के लंबाई चोड़ाई दस-दस हजार योजन की बताई गई है ये भूमी के बिल भी एक प्रकार के पाताल के स्वर्ग ही है इनमें स्वर्ग से भी अधिक विशेभोग, एश्वर्य, आनंद, संतान सुख और धनसंपती है यहां वेबलपून भवन, उद्यान और क्रीडा स्थलों में दाते, दानव और नाग तरह तरह की मायामी क्रीडाएं करते हुए निवास करते हैं वे सब ग्रिह स्थधर्म का पालन करने वाले हैं उनके स्ट्री, पुत्र, बंधुआ और बांधव सेवव का लोक उनसे बड़ा प्रेम रखते हैं और सदा प्रसन्नचित रहते हैं उनके भोगों में बाधा डालने की इंदरादी में भी सामर्थे नहीं है वहाँ बुढ़ापा नहीं होता वे सदा जबान और सुन्दर बने रहते हैं पाताल लोक में नाग, दाटे, धानव और यक्ष रहते हैं राजा बालिक और भगवान विश्णुन ने पाताल के सुतल लोक का राजा बनाया है और वेह तब तक राज करेगा जब तक कि कल यूग का अंत नहीं हो जाता राज करने के लिए किसी इस थूल शरीर की जरूरत नहीं होती सुक्ष्म शरीर से भी काम किया जा सकता है पुरानों के अनुसार राजा बली अभी भी जीवत हैं और साल में एक बार प्रित्वी पर आते हैं प्रारमभिक काल में केरल के महाबली पुर्रा में उनका निवास स्थान था